प्यारे बच्चों, आज हम लोग हिंदी वाक्यों को संस्कृत में लट लकार में, यानी वर्तमान काल में हम कैसे बदलते हैं, इसे आज सीखेंगे। बेटे बताओ, वचन कितने होते हैं?
वचन तीन होते हैं एक वच, एक वचन द्विवचन बहुवचन।
कि हाँ। और लकार कितने होते हैं?
लकार पाँच होते हैं।
कौन कौन से?
लंग लकार, लट लकार, लिट लकार, लोट लकार, विधिलिंग लकार।
बैठिए। अच्छा और पुरुष कितने होते हैं?
पुरुष तीन प्रकार के होते हैं।
कौन कौन से?
प्रथम पुरुष मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष।
और काल कितने होते हैं?
काल तीन प्रकार के होते हैं।
हम्म।
एक भूतकाल, भविष्यकाल, वर्तमान काल।
अच्छा आज हम लोग रूप कितने होते हैं और उनके द्वारा अनुवाद कैसे निकालते हैं, इसे सीखेंगे। रूप वास्तव में दो प्रकार के होते हैं, शब्द रूप और क्रिया रूप। शब्द रूप में संज्ञा और सर्वनाम को लेते हैं और क्रिया रूप में जितने प्रकार की क्रियाएँ हैं, पढ़ना, सोना, खेलना, कूदना। यहाँ पर हम लोग इन दोनों के आधार पर, शब्द रूप और क्रिया रूप दोनों के आधार पर संस्कृत, हिंदी वाक्यों को संस्कृत में बनाना सीखेंगे। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सर्वनाम सह तौ ते, सह तौ ते, त्वम युवाम यूयम अहम आवाम वयम। तीन पुरुष जो बताया, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। इधर एक वचन, दो वचन, बहुवचन। सह को हिंदी में वह कहते हैं, तौ को हिंदी में वे दोनों कहते हैं और ते को वे सब कहते हैं, ये बहुवचन में है। इसी तरह से मध्यम पुरुष में एक वचन में त्वम को तुम कहते हैं और दो वचन में तुम दोनों के लिए युवाम शब्द प्रयोग करते हैं। और इसी प्रकार से बहुवचन में तुम शब्द के लिए, तुम सब के लिए यूयम शब्द इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह से उत्तम पुरुष में, उत्तम पुरुष में अहम मैं के लिए हिंदी में और आवाम हिंदी में हम दोनों के लिए और वयम हम सब के लिए प्रयोग करते हैं। ये शब्द रूप के सर्वनाम शब्दों के लिए रहे। इसी तरह से क्रिया धातु में यहाँ हम पठ धातु लेते हैं। पठ का अर्थ क्या है बेटे?
पढ़ना।
पढ़ना। पठ धातु के लिए हम अन्य पुरुष या प्रथम पुरुष में पठति, पठता, पठंती कहते हैं। पठ में एक वचन के लिए पठति, दो वचन के लिए पठता, बहुवचन के लिए पठंती शब्द लिखते हैं। इसी तरह से मध्यम पुरुष में तुम पठन मध्यम पुरुष में हम पठसी शब्द एक वचन के लिए क्रिया धातु में, और द्विवचन पठथा लिखते हैं, और तीन बहुवचन में हम पठत लिखते हैं। इसी तरह से उत्तम पुरुष में पठामी एक वचन में, पठावा द्विवचन में और पठामह बहुवचन में प्रयोग करते हैं। अब इन दोनों के द्वारा हम कैसे अनुवाद करेंगे इसे भी ध्यान से समझना है। सह, मान लो एक वाक्य हमारा वह पढ़ता है, वह की संस्कृत हम जानेंगे क्या होता है?
सः।
सह। और पढ़ने की संस्कृत क्या होती है?
पठति।
पठती। तो हम वह पढ़ता है इसके लिए क्या कहेंगे?
सः
बोलो।
सः पठति।
सह पठति। इसी तरह से वह दोनों पढ़ते हैं, वह दोनों के लिए क्या लिखेंगे?
तौ पठतः।
तो तो। और पढ़ने के लिए क्या लिखेंगे?
पठतः।
पढ़ता। और हाँ, और उसके बाद वह दोनों पढ़ते हैं क्या लिखेंगे?
तौ पठतः।
तो पढ़ता। वे सब पढ़ते हैं, इनके लिए हम क्या लिखेंगे? वे के लिए संस्कृत में क्या लिखेंगे?
ते।
ते। और पढ़ते हैं के लिए क्या लिखेंगे?
पठन्ति।
पठंती। और वे पढ़ते हैं इसके लिए क्या कहोगे? ते पठंती।
पठन्ति।
इसी तरह से ये तो रहे आपके प्रथम पुरुष में। अब मध्यम पुरुष का देखते हैं। मध्यम पुरुष में देख रहे हैं तुम किसके लिए है? तुम किस, हाँ हिंदी क्या है?
तुम।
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 और तुम पढ़ते हो इसके लिए क्या लिखोगे?
त्वं पठसि।
तुम पठसी। तुम दोनों पढ़ते हो इसके लिए क्या लिखोगे?
यूयं पठतः।
युवाम पठतः। युवाम, हाँ।
पठतः।
और तुम सब पढ़ते हो लोग क्या लिखोगे?
यूयं पठत।
यूयम। देखो यूयम यहाँ लिखा ना, और पठत लिखा इधर, तो यूयम पठत कहने का अर्थ यह है कि ये देखिए प्रथम पुरुष का प्रथम पुरुष के साथ चला और मध्यम पुरुष का मध्यम पुरुष के साथ चला। इसी तरह से उत्तम पुरुष का देखते हैं। उत्तम पुरुष में प्रथम पुरुष, प्रथम एक वचन में, एक वचन में क्या कहते हैं? हाँ, अहम।
अहम।
अहम कहते हैं ना, अहम माने मैं।
मैं।
और उसके बाद इधर पढ़ने के लिए क्या लिखेंगे?
पठामि।
पठामी। और मैं पढ़ता हूं क्या लिखेंगे?
अहं पठामि।
अहम पठामी। इसी तरह से हम दोनों के लिए क्या है?
यूयं।
यू नहीं, हम दोनों के लिए आवाम।
हम आवाम।
और इधर देखो पठा, हाँ, पठावा किसके लिए है?
यु आवाम के।
पढ़ते हैं, पढ़ते हैं के लिए आवा। तो हम दोनों पढ़ते हैं क्या कहोगे? हम दोनों पढ़ते हैं, आवाम का
आवाम।
आवाम
संबंध पठावह, आवाम
पठावा।
पठावः।
पठावा। इसी प्रकार से हम सब पढ़ते हैं, इसके लिए क्या लिखेंगे? वयम माने बोलो हम
हम सब।
हम सब।
सब। और पढ़ते हैं के लिए क्या लिखेंगे?
पठामः।
पठामा। तो हम सब पठामा के लिए की हिंदी क्या हुई?
हम सब पढ़ते हैं।
हम सब पढ़ते हैं। तो हम सब पढ़ते हैं कि संस्कृत वयम पठामा हो गया। इसी प्रकार से अब फिर से बताइए हमको, वह पढ़ता है इसके लिए संस्कृत क्या लिखेंगे आप हिंदी?
सा पठति।
हाँ, सह पठति। वह दोनों पढ़ते हैं, हाँ।
तौ पठता।
वे सब पढ़ते हैं और हम पढ़ते हैं, तुम पढ़ते हो
ते पठन्ति।
त्वं पठसि।
हाँ तुम दोनों पढ़ते हो?
युवां पठता।
तुम दोनों पढ़ते हो? बोलो।
युवां पठथा।
हाँ बिल्कुल ठीक कहा। और तुम सब पढ़ते हो?
यूयं पठत।
ठीक, पठथ तो नहीं, थ। इसी तरह से मैं पढ़ता हूँ, क्या लिखेंगे?
अहं पठामि।
अहम पठामी। और हम दोनों पढ़ते हैं?
आवां पठावः।
हाँ और हम सब पढ़ते हैं?
वयं पठामः।
वयम पठामा। इसी प्रकार से हम अनुवाद करते हैं। अगर हम इस वाक्य को बड़ा कर दें, मान लो हमने कहा मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, पुस्तक को जोड़ दो, पुस्तक के तीनों रूप मालूम है क्या? बताओ क्या होता है?
पुस्तकं पुस्तके पुस्तकानि।
हाँ तो मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, क्या लिखोगी? बोलो।
अहं पुस्तकं पठति।
आम, क्या अहम के साथ पठत चलेगा क्या?
अहं पुस्तकं पठामि।
हाँ क्या हुआ बेटे?
अहं पुस्तकं पठामि।
अहम पुस्तकम पठामी, हम दोनों पुस्तक पढ़ते हैं, क्या होगा? बोलो।
आवां पुस्तके पठा आ, पठावः।
हाँ हाँ पठा, हाँ आवाम पुस्तके पठावः, और हम सब पुस्तकें पढ़ते हैं, हम सब के लिए ये
वयं पुस्तकानि पठामः।
बिल्कुल ठीक कहा। यानी जब यहाँ पर बहुवचन होगा तो कर्म में भी बहुवचन होगा और क्रिया में भी बहुवचन होगा। देखो इधर सर्वनाम यानी कर्ता में बहुवचन रहा और कर्म में भी बहुवचन रहा और यहाँ क्रिया में भी बहुवचन रहा। देखा आपने? इस प्रकार से कहने का आशय यह है कि एक वचन के साथ एक वचन धातु क्रिया धातु का प्रयोग, द्विवचन के साथ द्विवचन क्रिया धातु का प्रयोग, बहुवचन के साथ बहुवचन क्रिया धातु का प्रयोग। इस प्रकार से शब्द रूप और क्रिया रूप की सहायता से हम लोग अनुवाद सरलता से कर लेते हैं, चाहे वो छोटे वाक्य हो या बड़े वाक्य हो। इसी तरह से दूसरा वाक्य हम लेते हैं, दूसरी क्रिया लेते हैं। बताओ, हम विद्यालय जाते हैं। बताओ, हम विद्यालय जाते हैं, आप बताइए।
वयं विद्यालय विद्या
वयम, हम के मतलब हम लोग, हाँ वयम, आगे,
हम सब विद्यालयं
हाँ विद्यालयम, आगे गच्छामा, यानी जाने का गच्छा।
गच्छामः।
अच्छा, गच्छामि का ये धातु क्या है?
गच्छ।
गच्छ धातु, यानी गम धातु है, गच्छ नहीं है, गम धातु है। तो इसी प्रकार से यहां हमने देखा कि पठ धातु के विषय में तो सर्वनाम के साथ, मान लो ये हो कि राम पुस्तक पढ़ता है, तो क्या लिखेंगे बताओ विपुल? हाँ आप बताइए।
रामः पुस्तकं पठति।
रामा पुस्तकम पठति, रामा पुस्तकम पठति। तो आज हम सभी ने ये लट लकार का संस, हिंदी का संस्कृत वाक्यों में लिखने जाना, कैसे हम हिंदी वाक्यों को संस्कृत में बनाते हैं। अब संस्कृत वाक्य बताइए हमको, हिंदी में अनुवाद करिए, बताइए। अहम पठामः, अहम नहीं, अहम
पठामि।
पठामि।
पठामि, क्या अर्थ हुआ?
मैं पढ़ता हूँ।
मैं पढ़ता हूं। तुम सब पढ़ते हो, बोलो, हिंदी में बताइए। तुम सब पढ़ते हो, इसको संस्कृत बताइए जल्दी से।
युवां पठतः।
तुम सब पढ़ते हो।
यूयं पठत।
यूयम पठत। और वे पढ़ते हैं, तुम बताओ।
ते ते पठामः।
वे पढ़ते हैं,
ते पठन्ति।
ते पठंती, वे पुस्तक पढ़ते हैं। बोलो।
ते पुस्तकानि पठन्ति।
ते पुस्तकानि पठंती, बहुत सुंदर कहा। तो इस प्रकार से हम लोग हिंदी वाक्यों को संस्कृत में बनाते हैं और संस्कृत वाक्यों को हिंदी में अनुवाद करते हैं।